वेलकम तो दी चैनल जहवस्टेडी आरो ए आरो 2016 में सिलेक्टेट सभी लोगों को जहवस्टेडी की तरफ से हार दीक बदाहियां कल हम दोनों ही बाहर थे मैं भी बाहर था और उतकर सर भी पाहर थे तो इतनी खुलके बदाही नहीं दे पाए और कल मैं वीडियो भी बनाने और यह शायद शाम तक अप्लोड होगा तो आप लोग देख पा रहे होंगे यह खासकर उन विद्यारतियों के लिए जो असफल हुए लेकि जो सफल हुए उन्होंने अपने सोपानों को पा लिया की नहीं पा लिया यह तो मैं नहीं कह सकता क्योंकि कई लोगों की उड़ा हो जाएंगे क्योंकि जब आप एक वार गिरते हैं तो आप वापस से उठने की कोशिश कर रहे होते हैं तो यह वीडियो अन्तितक अगर आप देखेंगे तो मेरे ख्याल से हो सकता है आप बीच में भावग भी हो जाएं कई सारे ऐसे पहलों को मैं छूने वाला हूं जो कर पाया आज मैं बात करूंगा आज मैं शाम को जब फ्री होंगा पूरा तो मैं एक एकर करके सब को कॉल करूंगा जिनका नहीं हुआ और जिनका हुआ है उनसे भी बात ने की जाएंगी तो जैसे जैसे हम लोग के पास स्क्रीन शॉट आते जा रहे हैं लास्ट यह हम की आसे बतञ denar बातर शाम करते शाम को भूर करने के बाद भीडिया बनाके भीजा कर दे पिर हमारे सर इसर श्रय करते दे और रिविव दीने के बाद हम लोग को फिर इस्टुडेंगति यह विया आजुआ जो आड़ा हो कई बात लिएंग stuffs पार रहें कार आज और कई ऐसे भी थे जुन्होंने ऐसे बहुत अच्छा लेखा ने कि नहीं चूक गए कहीं न कहीं कुछ हुआ जाँ चूके हैं तो मैं यही कहना चाहरा हूं कि सफल और असफल होना में बहुत ज्यादा अंतर होता नहीं है एक मेरे ख्याल से पाइदान का अंतर है अगर आप आसफलें देखे तो सरफ एक पाइदान का अंतर है बस इतना हुआ है कि वो उस लाइन के उस पार पहुंच गया और आप इस लाइन के इस पार है बस और यह नेचर प्रकृती बहुत बहुत बैस्तरीन सी पढ़ीं थी मैंने और यह मगे अच्छे से पताएगी किई चात्र और कई छात्र हैं इस वक्त घर से दूर होंगे दो कुछ बच्चे इलावाद पॉहँच चुकें दिल्ली पॉहँच चुकें लखनवा पुहँच चुकें तैयारी कर रहे हैं से दूर हैं उनके सपनों को जीना चाहते हैं और कल अच्छी लाइने पड़े ही मैंने रात को ऐसी फेस्बुक पे टहल रहा था तो कहीं मैं नाम लेने में किसी का हिजक नहीं रहा होता हूं सौरपांडे जी का मैसेज पड़ा उसमें लिखा हुआ था कि कि मा तू देख रही से और कई सालों से उस सफलता के पीछे भाग रहे होते हैं फाइनली जिस दिन वो सफलता मिलती है उस दिन मतलब कहने के लिए शब्द नहीं बचते हैं लेकिन मैं बार-बार यही कहना चाहता हूं कि सफलता हमेशा कहता है चुनौती उसे स्विकार कर लो क्या कमी रह गई उसे देखो और सुधार करो जब तक ना सफल हो, नीन चैन को ट्यागो तुम संघर्स का मैदान छोड़ मत भागो तुम कुछ किये बिना ही जयाजेकार नहीं होती, मेरे खियाल से है यह शब्ד जो कुछ किये बिना ही जयाजेकार नहीं होती, मैं नहीं कह सकता युकि मुझे पता है कि टेलीग्राम पर जुड़े हुए जैहोस्टेडी के टेलीग्राम पर जुड़े हुए एक-एक बच्चे ने बहुत महनत करी यह मैं बिल्कुल मेरे ख्याल से उतकर सर से हम यही मतलब चर्चा हो रही थी कि एक-एक बच्चे ने बहुत महनत करी है किसी के हक में वो जीत आ गई और किसी के हक में वो जीत नहीं आ परी बच्छतना सा फ़र्ग हुआ परना टेलिग्राम पे हमारे जुड़े हुए हर एक बच्चे ने महनत की है उसने लगातार चीज़ों को निबंध हमने दिये तो सब ने सब्मेट किये हमने गध्यांस, पद्यांस, परियावाची जो भी हमने मांगा, जो भी हमने मांगने की कोशिश करी परियावाची नहीं शायद गध्यांस दिया, पद्यांस भी नहीं बावक्ता में ये शब्द निकल जाते हैं कभी गदा जो भी हमने का नेशनल हिंदी में ड्राफ्टिंग में पत्र लेखन को दिया अगर पूरा-पूरा पेपर दिया कम्पुडर के प्रिशन दिये तो सब बच्चों ने सौल किये लिखे हैं पीड़े भीजिये और उन में से मैं अच्छी तरीके से 4-5 लोगों को जानता हूँ बहतरीन स्टुडेंट थे लेकिन नहीं सेलेक्शन हो पाया और मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ कि जिनकी कॉपि मैं खुद रिव्यू कर रहा था और मुझे लग रहा था कि कहीं तुरुटियां हो गई है या फिर कई बहतरीन कॉपियां थे उनकी सेलेक्शन हुआ है कई तुर्टियों में थे लेकिन उन्होंने सुधार किया उनका सेलेक्शन भी हुआ है लेकिन कई ऐसे भी बहुत पहत्री इंते जिनका नहीं हो पाया तो मैं बस इतना कहना चाहरा हूँ इस बात पर मेरा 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 में पॉइंट जो है उसको अगर आप समझ पा रहे होंगे यह एक लाइन का फरक है यह उनका किसी के शब्द में सफलता जुड़ गई है किसी के में आप मतला है तो मैं आगे अलब हो गया अगला सफल हो गया अगला सफल मैं जानता हूं कि कई लोह बाहर है यह इस वक्त मातरप admitted से दूर है इभर में भी है वो ऑनको किसी उम में बं से आपको उन 97% लोगों की तरह इतने सारे प्रयास या प्रयास करने के बाद 97% लोग प्रयास करने के बाद गिव अप कर देते हैं सिर्फ उन 3% लोगों के लिए जो कहने के आदत रखते हैं आप उन 3% लोगों के लिए आप आप समझे को कि आप 97 प्रसत लोग अपनी तयारी चोड़ देते हैं end time पर आके क्योंकि उन्हें लगता है कि हम सफर नहीं हो पाएंगे लेकिन वो जो तीन प्रसत बचे हुए हैं जो लगातार continuity में रहते हैं द्हां दीजेगा इस शब्द को कि प्रकर्टी आपके मेहनत की करजदार होती है जतनी आप मेहनत कर रहे हैं इस करी ओई महनत का करज ये नेचर जरूर चुका देगा समय लग सकता है बस मैं बार-बार कहता हूँ कोई इस नेचर में जो आप जो लगाता रोज के महनत करते हों गर्ज सढाते जा रहे हैं इस प्रकरती हे उपर यह कर्ज बो वापस करेंगी अगर इनसे गुजर जाएंगे और इस समय को अपने काबू में कर पाएंगे तो मेरे ख्याल से अगला साल आपका होगा और जहोई स्टेडी पूरी तरीके से जो हमारे बच्चे थे टेलिग्राम ग्रूप में उनके साथ खड़ी हुई है जो सफल हुए हैं उनको हमेशा से बढ़ाई दे रहे हैं बढ़ाई अभी भी उनके लिए है जो सफल हुए हैं उनके साथ हम पूरे द्रण संकल्प के साथ खड़े हुए हैं हम एक बार फिर से तयार हैं पूरे जज़बे के साथ समिख्षादकारी साइक समिख्षादकारी 2021 की टेस्टेजी शुरू होने वाली है पूरे दजबे के साथ हम लोग प्री की तयारी फिर से कराने वाले शुरू हो चुकी है तयारी हो चुकी टेलिगाम पे ग्रूप पे बच्चे एड हो चुके हैं PCS अपर दयारी चल रही है बहुत धुआधार तरीके से चल रही है कुछ पाने के लिए कुछ होना तो पड़े गई तो तय है और फिर मैं यह कहता हूं कहना चाहूंगा कि यह मुझे अच्छे से पता है कि कुछ लोग सपनों के खातिर अपनों से दूर हो गए हैं मेरे ख्याल से और कुछ लोग अपनों के खातिर सपनों से दूर हो गए हैं आप किस लाइन को चुनना चाहते हैं यह आप पे निर्वर करता है इसलिए नहीं इसलिए बढ़ाई देरा हूं धेर सारी की आने वाले 2021 में आपकी सफलता मुझे लगता बहुत शेयर होगी आप जैवस्टेडी के साथ जुड़े रहे हैं और जैवस्टेडी के साथ जुड़ने के साथ साथ PCS अपर 2021 हम निकाल रहे होंगे और PCS रिवीव PCS हम निकाल ले होंगे इसमय बैठने का बिल्कुल भी नहीं है रोने का या सीना पीटने का भी नहीं है समय निकलता जा रहा है पीछे की भीड आती जाएगी वो बहुत संगर समय है बहुत तेज चल रही है आपको उने पचाड़ना है तो रोज पढ़ना पड़ेगा मेहन रेड जोन चल रहा है रात के समय में उसको करिए रेड जोन आप नहीं कर रहे हैं तो आप अपने आपको और पीछे धकेल रहे हैं बागी मैं यह कहूंगा यह सिर्फ एक लाइन एक सिक्के का एक पहलू आज आपके पक्षमे नहीं है कल आपके पक्षमे होगा लोगों की बयान बदलेंगे लोगों का आपके प्रती निजरिया बदलेगा और आप भी सफल होंगे बागी प्रत रहे हैं वेस्ट अप लग उन्हों को जो 2020 में पर पर देने वाले हैं तैंकियू सो मच जैंजे भारत